सभी साथियों को मेरा नमस्कार। दोस्तों, आज का जो वीडियो है वो आरआरसी ग्रुप डी के जो एस्पायरेंट है, जिसकी भर्ती 2019 में निकली थी, उनके लिए है दोस्तों। और आज के वीडियो को मैं आप सभी से रिक्वेस्ट करूंगा कि इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर कीजिए ताकि रेलवे बोर्ड, रेलवे मंत्रालय तक इस वीडियो को पहुंचा सके। और जो ग्रुप डी के जो एस्पायरेंट हैं, तीन साल से बेचारे बहुत परेशान हैं, तो उनके दर्द जो है सरकार तक पहुंच सके और सरकार जो है जल्द से जल्द उनके एग्ज़ाम डेट डिसाइड करके जल्द से जो भर्ती प्रक्रिया है उसको पूरा करवाएं। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। अब दोस्तों जैसे कि आपको पता होगा कि 2019 में एक भर्ती आई थी जिसका नाम था आरआरसी ग्रुप डी। इसमें एक लाख से ऊपर पदों पर यह भर्ती थी और तीन साल हो गए दोस्तों, अभी तक उसकी जो एग्ज़ाम है वो नहीं हुई है। एग्ज़ाम तो दूर की बात है, अभी एग्ज़ाम डेट का ही कंफर्मेशन नहीं है। बार बार यहाँ पर चेंजेस किए जा रहे हैं और फिलहाल जो एग्ज़ाम डेट बताई जा रही है वो जुलाई 2022 बताई जा रही है। तो रेलवे मंत्री जी से मेरा निवेदन है कि माननीय रेल मंत्री जी, आप पर हमें पूर्ण भरोसा है, आप बहुत अच्छे एक राजनेता हैं और आप छात्रों की जो बातें हैं, छात्रों का दर्द है, उनको समझ सकते हैं। तो आपसे मेरा हम्बल रिक्वेस्ट रहेगा कि प्लीज़ करके जो देश का भविष्य है, जो रेल में अपनी सेवा देना चाहते हैं, वो तीन साल से बहुत ज़्यादा परेशान हैं। तो आपसे मेरा अनुरोध है पूरे छात्रों की तरफ से कि प्लीज़ कृपया करके जो रेलवे ग्रुप डी की जो भर्ती है इसको जल्दी से जल्दी पूरा करवाइए, क्योंकि आप भी जानते हैं कि हर छात्र के लिए जो नौकरी है वो कितनी इंपॉर्टेंट है। और जिन्होंने फॉर्म भरा है, जो करोड़ों छात्र हैं जिन्होंने फॉर्म भरा है, वो किसी अमीर परिवार से नहीं है। बहुत सारे ऐसे छात्र हैं जो बेचारे कहीं रूम लेके पढ़ाई करते हैं, कहीं कोई पैसे उधार लेके तैयारी कर रहा है, किसी के पास बुक के ही पैसे नहीं है। मेरे पास इतने मैसेज, इतने कमेंट पड़े हैं कि मैं आपको बता नहीं सकता। छात्रों ने मतलब इन बहुत सारे छात्रों की तो ये हालत है कि घर वाले भी उनसे परेशान हो गए हैं कि आप कोई तैयारी कर रहे हो या फिर ऐसे ही मजाक बना रहे हो, तीन साल हो गए, ऐसी कौन सी एग्ज़ाम की तुम तैयारी कर रहे हो। घर वाले उनको इतना परेशान कर रखे हैं कि तीन साल से आप किस एग्ज़ाम की तैयारी करो जिसकी एग्ज़ाम अभी तक नहीं हुई। तो माननीय रेल मंत्री जी, आपसे मेरा हम्बल रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ करके जो ये ग्रुप डी की जो एग्ज़ाम है इसको फिक्स कीजिए। और जो छात्र हैं, जो देश का भविष्य है, जो देश के कर्णधार हैं, एक लाख जो नए आपको जो कर्मचारी मिलेंगे वो बहुत परेशान है तीन साल से। ऑलरेडी आपको पता होगा कि कोविड के कारण जो स्थिति है बहुत ख़राब हो चुकी है, बहुत लोग बेरोज़गार हो चुके हैं और जो छात्र हैं बेचारे बहुत होपलेस हो चुके हैं। और आपसे ही उनसे एक होप है कि आप एक अच्छे प्रतिनिधि हैं जो कहीं ना कहीं छात्रों की जो दर्द है, छात्रों की पीड़ाएं हैं, उनको समझ सकते हैं। छात्र लगातार यहाँ पर इंतज़ार कर रहे हैं, तीन तीन चार चार बार जो है सिलेबस पूरा कर चुके हैं, बहुत टेंशन में है। और मैं आपको मंत्री जी क्या बताऊं कि मेरे बहुत सारे ऐसे जानकार हैं, आधे से ज़्यादा, जो अब इस समय तैयारी छोड़ के घर बैठे हुए हैं। वो सोच रहे हैं कि पता नहीं फिर से एग्ज़ाम डेट पोस्टपोन हो जाएगा, कहाँ तक पढ़ें, उन्हीं चीज़ों को कहाँ तक पढ़ें। अब तो घर वाले भी परेशान हो चुके हैं हमसे। शादी की तो चलो अलग बात है, शादी जो स्पेशली लड़कियाँ हैं उनके ऊपर प्रेशर है कि तीन साल हो गए। आप खुद ही सोचिए कि चलो उन्नीस साल की, बीस साल की एज में फॉर्म भरा होगा, आज वो तेईस तेईस, चौबीस चौबीस साल के हो चुके हैं। इसके अलावा बहुत सारे तो ऐसे भी हैं जो ऑलरेडी सत्ताईस अट्ठाईस साल के हैं, जिन्होंने फॉर्म भरा है, तीस तीस साल एज उनकी हो गई है। तो फैमिली भी प्रॉब्लम है, इकोनॉमी प्रॉब्लम है। तो आपसे हमारा निवेदन है कि प्लीज़ कृपया करके छात्रों के दर्द है उनको समझिए, छात्रों से आप और इंतज़ार मत करवाइए। ये देश के भविष्य हैं और आपसे उनको बहुत आशाएँ हैं और रेलवे में जो सेवा देना चाहते हैं वो बहुत परेशान हो गए हैं बेचारे। तीन तीन साल से आप भी जानते हैं कि बार बार जब एग्ज़ाम डेट पोस्टपोन हो जाता है, आप भी जानते हैं कि एक छात्र जो है वो किस प्रकार से तैयारी करता है। एक ही चीज़ को बार बार से पढ़ना और फिर इंतज़ार करना। अब मंत्री जी आप भी जानते हैं कि तीन साल हो चुके हैं, अभी तक एग्ज़ाम डेट नहीं आई है। अभी एग्ज़ाम डेट आएगी, फिर उसकी एग्ज़ाम होगी, एग्ज़ाम भी लंबी चलेगी तीन महीने अप्रोक्सीमेटली, फिर उसका रिज़ल्ट आएगा। रेलवे वैसे ही रिज़ल्ट में बहुत टाइम ले लेता है, जैसे एनटीपीसी में देखें तो छः महीने का टाइम ले लिया, फिर वही तो ये प्रोसेस जो है लगभग पाँच साल खिंच जाती है। तो आपसे रेलवे मंत्री जी से मेरा निवेदन है कि प्लीज़ करके आप जो ये भर्ती प्रक्रिया है ना, इसको जितना कम ड्यूरेशन में हो सके उतना कम ड्यूरेशन में कीजिए। जो भर्तियां हैं आप भर्तियों को भले ही कम कर दीजिए, टुकड़ों में निकाल दीजिए, लेकिन जो भर्ती प्रक्रिया है इसको इतना लंबा मत कीजिए कि चार से पाँच साल लग जाएं और छात्र इतने परेशान हो। क्योंकि जो मैक्सिमम छात्र हैं तैयारी करने वाले वो सब गरीब फैमिली से हैं, वो ही तैयारी कर रहे हैं, जैसे तैसे करके वो तैयारी कर रहे हैं। फैमिली का बहुत सारा प्रेशर उनके पास है। तो बस आपसे यही रिक्वेस्ट है कि आप प्लीज़ करके छात्रों का दर्द समझिए, जो भर्ती प्रोसेस है उसको लंबा मत कीजिए। जल्द ही जो एग्ज़ाम डेट आपने डिक्लेयर की है इसको बस ऐसे रखिएगा, जुलाई से एग्ज़ाम प्लीज़ करके शुरू कर दीजिएगा, ताकि जो आप पे भरोसा है छात्रों का वो ना टूटे और रेलवे के प्रति जो भरोसा है वो छात्रों का ना टूटे और आपकी जो सरकार है उसकी भी छवि भी ख़राब ना हो। क्योंकि जब तीन तीन साल हो चुके हैं तो छात्र कहीं ना कहीं परेशान होते हैं और कहीं ना कहीं उससे राजनीतिक प्रभाव भी पड़ते हैं। तो आशा करते हैं कि आप जो हैं छात्रों का दर्द समझेंगे और जो एग्ज़ाम डेट है उसको ज़्यादा डिले नहीं करेंगे और अब एग्ज़ाम जो है बिल्कुल आपके शुरू हो जाएंगी। बस आपसे ये रिक्वेस्ट है। धन्यवाद।